आपने बच्पन से ही हिपनोटाइज शब्द सुना होगा ये मेडिकल फिर्ड का ऐसा सबजेक्ट है जिसे लोग जादू गरी से जोड़ कर देखते हैं आज इस वीडियो में आप जानेंगे कि हिपनोटाइज आखिरकार है क्या वास्तों में हिपनोसिस, हिपनोटाइज या सम्मोहन क्या है इसके बारे में कुछ भी कह पाना वास्तविक्ता से कहीं अलग हो सकता है हिपनोटाइज क्या है इसकी अलग-अलग परिभाशाएं पाई जाती है American Psychological Association के मताबक सम्मोहन दो लोगों के बीच की आपसी बातचीत हो सकती है जो एक प्रकार से गुप्त हो सकती है इसमें एक प्रतिभागी होता है और दूसरा उसे सम्मोहन करने वाला याने हिपनोटाइज करने वाला जो प्रतिभागी से अपने किसी भी सवाल का जवाब ज क्या खच्ब्द है जिसका आर्थ सोना या नीद होता है लेकिन हिपनोसिस और स्लीप में अंतर है जब हुम सो रहे होते हैं तो हम कौश्च रहते हैं आज-पास की जानकारी रहती है पर हिपनोसिस में चेतना नहीं रहती है रेक्ति अपने आसपास होने वाली गत्वीधियों को समझ नहीं पाता है अब बात करते हैं हिपनोटाइज का इस्तिमाल किसके लिए किया जाता है अधिकांश लोग हिपनोटाइज के इस्तिमाल पर अपनी अलग-अलग राय रखते हैं जहां कुछ लोग हिपनोटाइज का भी प्राय, किसी शक्स को अपने बस में करना मानते हैं, वहीं हिपनोटाइज का इस्तिमाल मनोवग्यानिक चिकित्सा में एक थेरेपी के तौर पर किया जाता है, हिपनोटाइज की मदद से डेप्रेशन या आन्य मानसिक परेशानी का सा समोहित व्यक्ति व्यक्ति को समोहित नहीं करता है, बलकि समोहित व्यक्ति एक प्रकार के कोच या ट्यूटर के रूप में कारे करता है, जिसका काम व्यक्ति को समोहित करने में मदद करना होता है, समोहित व्यक्ति एक तरह से नीद में रहता है, जिसे कृतिम नीद कहा जा स इसकी अलावा मनुविज्ञान में सम्मोहन को कभी कभी हिपनो थेरेपी के रूप में भी संदर्भित किया जाता है और इसका उप्योग मानसिक दर्द को कम करने और उपचार जैसे उद्देशों के लिए किया जाता है सम्मोहन आम तोर पर एक प्रिशिक्षित चिकित सक द्वारा किया जाता है जो एक कृतिम निद्रावस्था के जरिये व्यक्ति को सम्मोहिक करके उसका उपचार कर सकता है दोस्तों आईए जानते हैं कि हिपनोटाइस के 5 अलग-अलग स्टेज कौन-कौन से होते हैं स्टेज 1 ये शुरु आती स्टेज होता है इस स्टेज में पीर्थ व्यक्ति नीद में होने के बावजूद भी आसपास होने वाली गतिविधियों को समझते रहते हैं स्टेज 2 एक्सपर्ट्स के अनुसार इस स्टेज में व्यक्ति ज्यादा गहरी नीद में सोता है स्टेज 3 इस स्टेज में व्यक्ति वही करता है जो हिपनोटिज एक्सपर्ट्स उसे करने के लिए कहते हैं कभी कभी पीडित व्यक्ति पहले अगर कुछ सोच रहा होता है तो वो भी कर सकता है स्टेज नमबर 4 इस स्टेज में hypnotized व्यक्ति शान्त रहते हैं इस समय वो क्या सोचते हैं इसे समझपाना कठिन हो जाता है स्टेज नंबर फाइव ये लास्ट और सबसे ज़्यादा एडवांस स्टेज माना जाता है आईए जानते हैं हैपनोटाइज से जुड़ी कुछ रोचक बाते हैं सोचने समझने में भ्रहम होना सिर्फ हिपनोसिस एक्सपर्ट ही किसी को कोई हिपनोटाइज कर सकते हैं हिपनोसिस को लोग जादू समझते हैं या ब्लैक मैजिक समझते हैं लेकिन ऐसी धारणा गलत है हिपनोसिस की समस्य होने पर हिपनोसिस एक्सपर्ट ही आपको ठीक कर सकते हैं सामाने व्यक्ति दिन में कम से कम दो बार हिपनोसिस का अनुभाव करता है रिसर्च के अनुसार हिपनोसिस की मदद से शारीरिक दर्द भी ठीक किया जा सकता है हिपनोसिस के कारण या दाश्ट पर बुरा प्रभाव पड़ता है Hypnotize की स्थिती में मस्तिश्क सामानने से अलग रहकर काम करता है ऐसी धारणा है कि Hypnotize ट्रांस की स्थिती से मनुश्य बाहर नहीं आ सकता है लेकिन ये धारणा गलत है Hypnosis में हर व्यक्ति में अलग अलग तरह से वर्ताव करता है आप खुद से अपने आपको hypnotize नहीं कर सकते हैं ये मानना कि सिर्फ मस्तिश्क से कमजोर लोगी सम्मोहित किये जा सकते हैं लेकिन ऐसा नहीं है कोई भी व्यक्ति सम्मोहित हो सकता है दोस्तों इस therapy का उपियोग बॉलीवुट के कई बड़े बड़े सितारे अपनी भूमिकाओं से बाहर निकलने के लिए करते हैं आपको अगर ये वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज इसे शेयर करें और सब्सक्राइब करें हमारे चैनल अग्याद दुनिया को